लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि चियू उन दोनों बंदों को मार करके अपना टास्क पूरा कर ही लेता है। साथ ही लॉर्ड शी को मार करके उसकी जगह भी ले लेता है। पर तभी गॉडेस जिंग वहाँ आकर के उसे रिवॉर्ड देते हुए उसका नेक्स्ट टास्क बता करके चली जाती है। तो दोस्तों देखेंगे क्या होगा, क्या चियू नेक्स्ट टास्क पूरा कर सकेगा? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टोरी की स्टार्टिंग में हम चियू को उसी स्क्रॉल्स को बेसिक कल्टीवेट करते हुए देखते हैं और चियू कल्टीवेशन में बिज़ी था और वो पानी के किनारे कर रहा था। तभी एक बड़ी सी मछली पानी से निकलती है और चियू को खाने के लिए उस पर अपना बड़ा सा मुँह खोल करके जंप करती है। पर चियू को भी पता चल जाता है और चियू भी उस पर हमला कर उसे मार देता है। चियू को भी समझ आ गया कि उसके पास में ये पावर उस कल्टीवेशन की वजह से आई है। तभी गॉडेस जिंग भी वहाँ आ गई और बोली, बधाई हो, तुमने निर्वाणा सूत्र का फ़र्स्ट लेवल क्रॉस कर लिया है और ये तो अभी शुरुआत है, पर मुझे उम्मीद है तुम आगे भी इसी तरह से ब्रेक थ्रू इजीली कर लोगे। जिस पर चियू ने कहा, थैंक गॉड, अब मेरे पास में खुद को प्रोटेक्ट करने की एबिलिटी भी मिल गई। जिस पर जिंग ने कहा, तीन दिनों के अंदर तुमको कल्टीवेशन के पीक पर पहुँचना होगा। जिस पर चियू हँसते हुए बोला कि वो जीनियस है, वो ये भी जल्दी ही कर लेगा। और उसे पूछता है कि आखिर इसका प्रोसेस है क्या। जिंग ने बताया ये तीन भागों में बटा है, refining meat, breaking bones and changing tendons, और तुम्हारी कल्टीवेशन की अभी सिर्फ शुरुआत है। ये सुनकर के चियू चौंक जाता है कि अगर ये शुरुआत है जिसमें उसने इतनी पावर का यूज़ कर एक बड़ी सी मछली को मार डाला, तो आगे और कितनी पावर उसे मिलने वाली है। जिंग उसे सभी डिटेल्स में बताने लगी कि बहुत ही ज़्यादा था, जिसे सुनकर के चियू का सर चकराने लगा और वो उसे टॉपिक चेंज करने का बोला।
जो
जिस पर जिंग बोली, तीन दिनों के अंदर तुमको तुम्हारा सेकंड टास्क भी खत्म करना होगा। तीन दिन सुनकर के बेचारा चियू की हालत ख़राब हो जाती है। अब हमें वापस से उसी बच्चे को दिखाया जाता है जो चियू का ही वेट कर रहा था, पर तभी शी का लीडर एक बंदे को किक मार करके घर से बाहर करता है क्योंकि उसने उससे कर्जा लिया था जिसकी ब्याज तक उसने अभी तक उसे नहीं दी थी। लीडर ने कहा, अगर एक और दिन लेट हुआ तो एज अ इंटरेस्ट तुम्हारी एक टांग उखाड़ लूँगा। तभी उसकी नज़र चियू पर गई जो कुछ खाता चला आ रहा था, लेकिन उसे बोन को फेंकना था तो उसे डस्टबिन कहीं नजर नहीं आया, तो वो कचरे को रोड पर फेंकते हुए बोला, ऐसा लगता है यहाँ का कंस्ट्रक्शन ठीक नहीं। तभी वो बच्चा उसके पास आया, पर चियो उसे बोलने नहीं देता और अब सेक का मास्टर फू उसे बोला, तुमको कुछ काम करने को दिया था, वो अभी तक क्यों नहीं हुआ? क्या तुम मास्टर फू के ऑर्डर को इग्नोर कर रहे हो? क्या तुमको तुम्हारे सेक्ट की रूल्स नहीं पता? जिस पर चियो ने कहा, सॉरी मैं भूल गया था, मुझे कुछ अर्जेंट काम आ गया, मेरी भी अपनी फैमिली है। मास्टर फू बोला, पर तुमने कमिटमेंट करने से पहले बताया क्यों नहीं? और तुमको लॉर्ड शी बने अभी सिर्फ एक ही दिन हुआ है और तुम अभी से मेरे ऑर्डर को भूल रहे हो। चलो कोई बात नहीं, तुम नए हो, तुम्हारे लिए ये सब अभी नया है, मैं तुम्हें एक और मौका देता हूँ, लेकिन अगर अभी भी तुमने मेरे ऑर्डर को फॉलो नहीं किया या फिर इग्नोर किया तो मैं तुम्हारे दोनों हाथ पैरों को काट डालूंगा। जिस पर चियू बोला, अगर आप इस तरह मुझे ऑर्डर दोगे तो मैं आपका ऑर्डर फॉलो नहीं करने वाला। इस पर मास्टर फू को गुस्सा आ गया और वो अपनी एनर्जी रिलीज कर उसे खुद से दूर कर देता है। जिस पर चियू ने कहा, हमें इस टॉपिक पर अभी और बात नहीं करनी चाहिए।
लेकिन मास्टर फू ने कहा, अब मैं नहीं, मेरी तलवार तुमसे बात करेगी। और अब अपने बंदों को उस पर हमला करने का बोल, उसके टुकड़े टुकड़े करने का बोला। तभी उसका एक बंदा चियू पर तलवार फेंक करके मारता है। चियू उसे किक मार करके उससे बच जाता है और अब वो मास्टर को बोला, मैं आपको फाइट चैलेंज करता हूँ और अगर मैं जीता तो आपकी जगह मैं सेक्ट का मास्टर बन जाऊंगा। उसकी बातें सुनकर के सभी हंसने लगे। मास्टर फू भी हंसते हुए बोला, तुमको हमारे सेक्ट में शामिल हुए अभी ठीक से एक दिन भी नहीं हुआ और तुम मेरी पोजीशन लेना चाहते हो। इवन फू के बंदे भी ये सब बोलने लगे, देखो जरा इसको, ये हमारे मास्टर को चैलेंज कर रहा है। वहीं कॉर्नर में छिपा वो बच्चा भी चियू को सेक्ट के मास्टर से माफ़ी मांगने का बोला, पर चियू उसकी बातें नहीं सुनता। वहीं मास्टर फू को गुस्सा आया और वह चियू पर हमला कर देता है। चियू भी उसे बराबरी की टक्कर दे रहा था। काफ़ी देर तक दोनों के बीच में फाइट चलती है। चियू ने देखा उसकी स्प्लैश पावर का मास्टर फू पर कोई असर नहीं हो रहा था, तो वो अपने स्टाइल से मास्टर फू की पिटाई लगाता है और उसकी गर्दन तोड़ करके उसे मार देता है। और रूल्स के अकॉर्डिंग अब चियू फू मास्टर की जगह खुद को हॉल का मास्टर अनाउंस कर देता है। और अब वहाँ पर खड़े मास्टर फू के सभी लोग झुक करके उसे रेस्पेक्ट देते हैं और ये सब एक लेडी भी उसे देख रही थी। तभी उसे एक बंदा नए मास्टर चियू के बारे में आकर के बताता है। वहीं दाजियान बच्चा चियू को उस हॉल में लेकर के आया जहाँ का अब वो मास्टर होगा। दाजियान चियू के लिए खुश था कि उसने तीन दिनों में मास्टर फू की पोजीशन ले ली। चियू ने कहा वो उसे भी ट्रेन करेगा। ये सुनकर के बच्चा बहुत खुश हो गया और बोला उसे उसके साथ रहना है, जबकि चियू ऐसा करना नहीं चाहता था, पर बच्चे के आगे वो कमज़ोर पड़ गया। और अब सेट के रूल के अकॉर्डिंग चियू को कुन हॉल का ऑफिशियली नया मास्टर अनाउंस कर दिया गया, पर वहाँ मौजूद लोगों को यकीन नहीं आता कि कोई एक ही दिन में हॉल मास्टर कैसे बन सकता है और कोई भी खुश नजर नहीं आ रहा था। तब लीडर सबको उसे बधाई देने का बोला। चियू ने पूछा, हमारे सेक्ट का लीडर शेन कहीं नजर क्यों नहीं आ रहा? जिस पर बंदे ने बताया वो अपनी प्रैक्टिस में बिजी है और वो रेयरली यहाँ पर आता है। अब चियू ओवर ड्रिंक था और वो बच्चा उसे उसके रूम तक लेकर के आया। वो उसके कपड़े चेंज करने को था तो चियू जा गया और वो उसे गलत समझ कर के रूम से बाहर फेंक देता है। तभी वहाँ पर जिंग गॉडेस आ गई और वो उसे बधाई देती है कि वो इतनी जल्दी हॉल का मास्टर बन गया और बोली ऑनर बनने में बस कुछ ही कदम की दूरी बाकी है। चियू उससे हॉल के लीडर शैन के लेवल के बारे में पूछता है, जिस पर जिंग ने कहा नो comment, मतलब कि वो उसे ऐसी कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं देगी किसी के भी बारे में। जिस पर चियू चिढ़ते हुए बोला, फिर तुम यहाँ किस लिए आई हो? जिंग ने कहा, तुम्हारा नेक्स्ट टास्क बताने और रिवॉर्ड देने। यह सुनकर के चियू खुश हो गया और उसे एक पोर्टल के थ्रू अब वो ढेर सारे बीस्ट के एग्स दिखाते हुए उनमें से एक एग उसे चूज करने का बोली। चियू जिंग को किसी एग के बारे में पूछता है कि ये किसका एग है और उस दौरान वो उस एग को गलती से टच कर लेता है। ये देख करके जिंग बोली, सिलेक्शन कंप्लीट मतलब कि उसने एग चुन लिया था जो कि बाय मिस्टेक हुआ था। यह सुनकर के चियू डर जाता है क्योंकि उसने अभी तक सेलेक्ट नहीं किया था, पर वो हो चुका था और अब उसे वो एग दे दिया गया जो कि बहुत ही ऑर्डिनरी सा एग था। चियू बोला, उसे ये नहीं चाहिए था और वो उससे उस एग को आयरन बर्ड के एग के साथ में एक्सचेंज करने का बोला, पर उससे पहले उन एग्स के साथ में जिंग भी डिसअपेयर हो गई। बेचारा चियू उस एग को हाथ में लिए खड़ा रहा। अब हमें एक दूसरे सेट को दिखाया जाता है जहाँ पर एक लेडी मास्टर अपनी एक बंदी को एक काम देती है जिसमें उसे दूसरे सेट की सीक्रेटली जासूसी करनी होगी जो कि चियू का सेट था और बोली, याद रहे तुम्हारी आइडेंटिटी रिवील नहीं होनी चाहिए। वो लड़की अपने मास्टर के ऑर्डर को फॉलो करने के लिए निकल पड़ती है, पर तभी उसके सेट का एक बंदा आकर के उसे बोला, जूनियर सिस्टर, मैंने सुना है तुमको कोई टास्क मिला है जासूसी करने का, तो मैं भी तुम्हारे साथ में चलूँगा। लड़की ने बोला, सीनियर ब्रदर चांग हाओ, ये मेरा टास्क है और मुझे इसे अकेले ही पूरा करना है। जिस पर चांग हाओ बोला, मैं तो तुम्हारी हेल्प करना चाहता हूँ। लेडी ने कहा, ये टास्क मास्टर ने मुझे दिया है तो मुझे इसे अकेले ही पूरा करना होगा। पर चैंग हाओ उसका रास्ता रोकने लगा, जिस पर लेडी को गुस्सा आ गया और वो अपने पेट रैबिट से उस पर कोई मैजिक करवा देती है, जिससे कि चैंग हाओ के पेट में गड़बड़ी होने लगी और वो एक कदम भी नहीं चल पा रहा था। ये देख करके वो लड़की भी मुस्कुरा करके वहाँ से चली जाती है। वहीं चीयू उस एग को फोड़ने की कोशिश कर रहा था, पर वो एग फूटता ही नहीं। वो बार बार उस पर हैमर मारता, पर वो एग टस से मस नहीं हुआ। वो उस एग को फोड़ने के लिए उस एग पर हर औजार और हथियार ट्राई कर चुका था, पर एग का कुछ भी नहीं बिगड़ा और चीयू भी थक चुका था। तभी चाडियन चीयू के लिए फ्रेश होने के लिए गर्म पानी लेकर के आया और बोला, आपको ब्रेकफास्ट में क्या खाना है मुझे बताओ, मैं बनाता हूँ। चीयू उस अंडे को देते हुए उसे पकाने का बोला। जाडियन उस अंडे को पकड़ने के चक्कर में पानी के भरे हुए पॉट को छोड़ देता है, जो कि पानी गर्म था और वो चीयू के पैर पर जाकर के गिरा, जिससे चीयू के मुँह से चीख निकल जाती है। बच्चा भी चीयू को पूछता है कि ये एग किसका है, मतलब कि वो अंडा किस पक्षी का या जानवर का है, क्योंकि उसको पकाना था। पर चीयू ने कहा, मुझे भी नहीं पता। जिस पर बच्चा चाकू से उस अंडे को तोड़ने की कोशिश करता है, पर अंडा फूटने की जगह चाकू टूट करके चीयू के शोल्डर पर आकर के लगा और ये देख करके चीयू जमीन पर फ्लैट हो गया। बच्चा ये देख करके घबरा जाता है और उसे उठाने की कोशिश करता है। चीयू होश में था और वो ड्रामा कर रहा था और वो गुस्से में अब चीयू को रूम से बाहर कर देता है कि उसकी वजह से सारे काम बिगड़ रहे हैं। और जब वो उस चाकू को अपने शोल्डर से निकालता है तो उस पर खून लगा था और उसका ब्लड अंडे पर जाकर के गिरा, जिससे वो अंडा स्पार्क करने लगा और देखते ही देखते उसमें से तेज रोशनी के साथ में एक ड्रैगन बाहर निकलता है और इस समय वो ड्रैगन हवा में फ्लोट कर रहा था। इसी के साथ में हमारी आज की एक्सप्रेशन खत्म हो जाती है। तो दोस्तों देखेंगे नेक्स्ट एपिसोड में क्या होगा। क्या चियो अपना थर्ड टास्क पूरा कर सकेगा? आखिर वो ड्रैगन है या फिर कोई और बर्ड है? क्या चियो वापस से अपने अर्थ पर लौट सकेगा? इसका पता हमें नेक्स्ट एक्सप्रेशन में लगेगा। तब तक के लिए नमस्कार।